आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना सिखाएंगे। देख पा रहे हो कि ये एडिटिंग मैंने picsart से किया है एंड ये देखो कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना, मतलब ऐसे डार्क टोन में अपनी फ़ोटो को एडिट करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। मतलब आपने पहले कई सारे वीडियो देख लिए होंगे, लेकिन आज के ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आज के वीडियो को आपने मिस कर दिया तो आप सीख ही नहीं पाओगे। तो देखो पहले की फ़ोटो कुछ इस तरीके की थी एंड आफ्टर में देखो कुछ इस तरीके की है। मतलब कि इस तरीके के डार्क से टोन में फेस भी देखो कितना ज़्यादा वाइट है। एक बार ये देखो, एक बार ये देखो, फेस वाइट है। ओवरऑल मतलब ये फोटो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है एंड ये photo editing आप दो से तीन मिनट में सीख लोगे, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है बस आप वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो पूरा देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना सीख जाएंगे, वो भी picsart ऐप की हेल्प से। So without any further delay guys, let get started. हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड इस फोटो को हमने गैलरी से सेलेक्ट कर लिया है। अब गाइस इस फोटो को सिंपल से यहाँ सेंड पे क्लिक करेंगे एंड इसको ओपन कर लेंगे हम picsart ऐप के अंदर। तो गाइस मेरे फ़ोन में ये रहा picsart ऐप, अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आप इंस्टॉल कर लीजिए। picsart ऐप के अंदर आ जाने के बाद कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सबसे पहले अपनी फ़ोटो को रिसाइज करना है। इसके लिए आपको टूल्स पे जाना है, रिसाइज पे जाना है, then यहाँ से इसकी विड्थ को सिक्स थाउजेंड जो है डाल देना है। ठीक है, हम यहाँ पे डाल देते हैं सिक्स थाउजेंड एंड जैसे आप सिक्स थाउजेंड डाल के रिसाइज पे क्लिक करोगे, इसकी एक्चुअल विड्थ है यहाँ पे टू फाइव नाइन वन, तो हम यहाँ पे डाल देते हैं टू फाइव नाइन वन। ठीक है, तो हम यहाँ पे टू फाइव नाइन वन जो है डाल देते हैं। यहाँ पे मैं इसको बैक करता हूँ एंड यहाँ पे हम इसको डाल देंगे टू फाइव नाइन वन एंड यहाँ पे इसको डन करेंगे। ठीक है, ये देखो ये दोबारा से हम रिसाइज पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे टू फाइव नाइन वन इसकी एक्चुअल विड्थ है, यहाँ पे सेट हो चुकी है। एंड गाइज अब आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पे ब्यूटी वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ से आपको स्मूथ पे क्लिक करना है एंड आपको सबसे पहले आपको अपने स्किन को स्मूथ करना है। यहाँ से फोटो को जूम करेंगे एंड इसकी अमाउंट आपको लगभग यहाँ पे इतना रख देना है, ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री के आसपास लगभग इतना, एंड इसको डन कर लेना है। ओके, अब गाइज आपको स्किन टोन पे क्लिक करना है। लाइक जो भी आपको स्किन टोन रखना हो, लाइक अगर आपको स्किन ऐसा है, मतलब अगर आपका स्किन ऐसा डार्क है तो अगर आप उसको इस तरीके से फेयर करना चाहो फेयर कर सकते हो। मेरे ख्याल से इतना ओपेसिटी रखना ज़्यादा सही लगेगा। ये देखो बिफोर ये आफ्टर एंड यहाँ से गाइस इसको भी डन कर लेना है। ओके, कुछ इस तरीके से आपको डन कर लेना है एंड देख पा रहे हो कि हमारा स्किन स्मूथ भी हो गया एंड वाइट भी हो गया। तो ये दो काम आपका एक साथ ही हो जाएगा। तो अभी हम इसको सिंपल से यहाँ डन करके बैक करेंगे। यहाँ से हम डन कर लेते हैं। अब गाइस आपको जाना है यहाँ टूल्स वाले आइकॉन पे, यहाँ सॉरी इफेक्ट्स वाले आइकॉन पे। Then यहाँ से आपको कलर्स में आना है, यहाँ से कलर स्प्लैश पे क्लिक करना है। Then आपको कुछ इस तरीके से ये जो सर्किल आपको दिख रहा होगा ब्लैक कलर का, इसे आपको अपने स्किन के सबसे डार्क वाले एरिया पे लाकर इस तरीके से रख देना है। एंड यहाँ मिन ह्यू को बढ़ा देंगे एंड मैक्स ह्यू को कुछ इस तरीके से, मतलब इतना रखना है ताकि आपका स्किन जो है डार्क ना रहे। मैं इसको दोबारा से सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड ये जो है इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ अपने स्किन के सबसे डार्क वाले एरिए पे। ये देखो ये दूसरा सेलेक्ट हो गया था कलर रिप्लेस, इसको मैं ये वाला सेलेक्ट करूँगा ये, एंड इसको सिंपल से बढ़ा देना है कुछ इस तरीके से एंड इसको कम कर लेना है। फोटो को जूम करना है, आपको देख लेना है कहीं स्किन वगैरह पे कोई इफेक्ट वगैरह नहीं आया है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सही लग रहा है एंड यहाँ पे हम इसको इतना रखेंगे एंड इसको डन कर लेंगे। ओके, तो हम इसको अभी हम डन कर लेते हैं। यहाँ से गाइस आपको एक ऊपर साइन का आइकॉन दिख रहा होगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है, यह डन हो जाएगा। आप देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर ना डार्क ब्लैक सा टोन आ गया है एंड फोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। लेकिन अभी हमारा एडिटिंग खत्म नहीं हुआ है, अभी इसके अंदर बहुत कुछ काम करना बाकी है। अब आपको दोबारा से जाना है टूल्स वाले आइकॉन में, यहाँ से जाना है आपको कर्व्स में एंड कर्व्स में जाने के बाद आपको यहाँ से आरजीबी जो है सेलेक्ट कर लेना है। आरजीबी सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे से ऐसे स्क्रॉल करना है एंड कुछ इस तरीके से थोड़ा सा जो है इसमें और डार्क सा टोन ऐड करना है, लगभग हम इसको इतना रख लेते हैं एंड इसको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेंगे। ओके, अब देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर, मतलब कि परफेक्टली डार्क टोन इस फोटो के अंदर आ गया है एंड ये फोटो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन अभी एडिटिंग खत्म नहीं हुआ, आपको सिंपल से यहाँ पे जाना है ड्रॉ टूल के अंदर। अभी हम चलते हैं ड्रॉ टूल के अंदर एंड आपको सिंपल से यहाँ लेयर पे क्लिक करना है, यहाँ थ्री डॉट के आइकॉन पे मर्ज पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ से ऐसे इरेजर लेना है, एक एक परसेंट इसकी ओपेसिटी एंड इसकी साइज़ को कर लेना है। कैसे भी ऐसे ड्रॉ करके थ्री डॉट के आइकॉन पे क्लिक करके सेव इमेज कर लेना है। अब ये फोटो आपकी गैलरी में ईजिली सेव हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, इस फोटो को गैलरी से ओपन करना है एंड इसको सेंड करके ओपन कर लेना है आपको स्नैपसीड ऐप के अंदर। तो स्नैपसीड ऐप भी आपको प्ले स्टोर पे एकदम फ्री में मिल जाएगा, आप उसका यूज करके अपनी फ़ोटो को काफ़ी अच्छा एडिट कर सकते हो। तो अभी हम इस फोटो को ओपन करते हैं स्नैपसीड ऐप के अंदर। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि स्नैपसीड ऐप के अंदर हमने अपनी फ़ोटो को ओपन कर लिया। अब आपको इस पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है या सिलेक्टिव पे क्लिक करना है, फोटो को ऐसे जूम कर लेना है एंड आपको अपने स्क्रीन पे एक ऐसे सिलेक्टिव का एक आइकॉन यहाँ पे ले जाकर ऐसे प्लस पे क्लिक करके स्क्रीन को सिलेक्ट कर लेना है, ब्राइटनेस को बढ़ा देना है एंड सेचुरेशन को कम कर लेना है कुछ इस तरीके से एंड आपको सिंपल से डन पे क्लिक करना है। अब आपको दोबारा से क्लिक करना है, सिलेक्टिव पे क्लिक करना है एंड इस बार आपको अपने हैंड को कुछ इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, हैंड को मैंने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे ब्राइटनेस को बढ़ा देना है, सेचुरेशन को कम एंड यहाँ से इसको डन कर लेना है। अब एक बार फोटो देखो बिफोर ये आफ्टर। अब आपको दोबारा पेंसिल वाले आइकॉन पे चलना है, ब्रश पे चलना है, यहाँ सेचुरेशन ब्रश लेना है एंड इसकी ओपेसिटी फाइव परसेंट कर लेना है। फोटो को जूम करना है कुछ इस तरीके से एंड जूम करने के बाद ऐसे गाइज आपको अपने लिप्स पे इसको अप्लाई कर लेना है। ठीक है, लिप्स पे अप्लाई कर लेने के बाद ऐसे आपको जो रेड रेड ये दिख रहा है यहाँ पे भी इसको चला देना है एंड यहाँ पे भी इसको चला देना है। यहाँ से गाइज आपको सिंपल से डन कर लेना है। एक बार फोटो देखना है, ये देखो बिफोर ये आफ्टर। अभी हम दोबारा पेंसिल आइकॉन पे क्लिक करेंगे एंड इसको सेलेक्टिव पे क्लिक करेंगे, ऐसे बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना है आपको एंड थोड़ा सा गाइज इसमें कॉन्ट्रास्ट को ऐड करना है एंड थोड़ा सा यहाँ पे ब्राइटनेस को कम करेंगे लगभग इतना एंड इसको डन कर लेंगे।
अब देख पा रहे हो कि फोटो एकदम परफेक्ट हो गया, ये बिफोर एंड ये आफ्टर, काफ़ी अच्छा हमारा एडिटिंग हो चुका है। अब गाइस कुछ भी नहीं करना आपको, जस्ट यहाँ शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, ये फोटो आपकी गैलरी में इजीली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.